दोस्तों, हर एक सरकारी नौकरी की तैयारी के लिए आप मुझे अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर आपको हर एक सरकारी नौकरी की अच्छे से प्रेपरेशन करवाई जा रही है। उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाकर आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अनअकैडमी का लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर ओके करके आप मुझे फॉलो कर पाएंगे।
सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गवर्नमेंट जॉब चैनल को, दबाइए बेल बटन हर लेटेस्ट सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले लेने के लिए। तो फ्रेंड्स, मैं आपको अलग अलग नौकरियां बताने वाली हूँ जो पंजाब में निकली हुई है इस टाइम और आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट में आपको साथ में बताऊंगी। सबसे पहले वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के लिए दो नोटिस आए हुए हैं। एक की लास्ट तारीख जो है वो इकतीस अक्टूबर है, एक की है पंद्रह अक्टूबर। तो दोनों को आप अप्लाई कर सकते हैं। सारे लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, जिस वीडियोस में मैंने सारी डिटेल्स प्रॉपरली आपको बता दी हुई है। और उसके बाद जो है स्टेट कंज्यूमर डिस्प्यूट्स पंजाब की तरफ से एक और नोटिस है जिसमें क्लर्क, ड्राइवर, पीएन रीडर की पोस्ट है। Tenth pass, graduate, law degree person apply कर सकता है। लास्ट डेट है पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह। और उसके बाद जो जॉब निकली हुई है ऑफिस ऑफ डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के लिए दो नोटिस आई हैं। एक के लिए लास्ट डेट है पाँच नवंबर और एक के एक जॉब को अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट है दो नवंबर। ये भी टेंथ पास से master degree, law degree, PGDC अगर आपने किया हो या फिर आप ग्रेजुएशन आपने पास की हुई है किसी भी स्ट्रीम में तो आप एलिजिबल है, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। दोनों नोटिस का पार्ट वन एंड टू मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको सारे के सारे लिंक दे दिए हैं। उसके बाद जिला प्रोग्राम दफ्तर पंजाब की तरफ से नोटिस है जिसके लिए लास्ट डेट है पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह और इसमें टेंथ पास, ग्रेजुएशन अगर आपने किया है तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने IT में कुछ किया हुआ है, कोर्स किया या कोई डिप्लोमा किया हुआ तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो भी आप इस जॉब के लिए एलिजिबल है तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नोटिस आया हुआ है रेलवे की तरफ से जिसमें लास्ट डेट है पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार अठारह। तो इन सारे वीडियोस के लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हुए हैं। कोई हेल्प चाहिए आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you, thanks for watching.